नोक्षमार्वस्य नितारं नितारं कर्म बुप्रतां ज्यातारं विश्वत अप्वानां वन्दे तत्वुणा लगते तत्वार सूत्र में अनर्थ दंड पर काफी विस्तृत चर्चा अपनी हुई और उस विस्तृत चर्चा में लगवग लगवग कल जो बातें आई थी वो बातें मुख्य रूप से पांच जो अतिचार हैं उन पांच अतिचारों से रिलेटिट थी कंदर्प क्या होता है आस्मिस्रिक ये जो होते हैं अपने वो क्या होता है फिर कौत कुछ क्या है मौकर या इत्यादी अनेक विश्य इसमें लिए थी और हमने उन पर विस्तार से चर्चा भी की थी वराबर अब ये सब मुद्दे जो कल चर्चा में आये थी मतलब हर प्रकार से इस बात को बताया गया था कि कैसे हसा जाए कैसे प्रोड़ती की जाए कितना बूला जाए कितना संग्रह किया जाए इत्यादी जेन दर्शन में हर चीज के बारे में विस्तार से बताया गया है ये जेन धर्म की जिसे मैंने कल शब्द में भी कहा था कि ये जेन धर्म है वो कोई पूजा पार्ठ मातर से संबंदित नहीं है ये जेन धर्म कम्प्लीट साइंस है लाइफ साइंस है पूरी जीवन शेल कोई व्यक्ति अगर जेन धर्म को आग्या को मान कर चलता है तो एक भी जीवन में उसकी अक्टिविटी ऐसी नहीं रहेगी जिसमें जेन धर्म का सिक्का ना लगए क्योंकि हर अपने शास्त्रों में गाइडेंस है कैसे किया जाए कितना किया जाए क्या नहीं किया जाए इत्यादी तमाम चीजें हमारे आप पर कही गहीं हैं इसलिए उन सब को हमें बहुत अच्छे से समझते हुए चलना चाहिए बराबर ख्याल में आए कि नहीं है हुआ और हालत यह है कि जेन धằngकी विग्ज्यानिकता को साही हमने हिपा हमने अपनी सोच के आधारप अवयज्णिक सिद्द करने की कुउश dif not as possible थी थी गिनाना जेंदर पॉसिबल ना थी यहीं लाइफस्टाइल पॉसिबल ना थी अत्यारे को अरे भाई आज नहीं तो काले पापना भयती नहीं तो तमें कुद्रतना ना एको जो बायो डाइवरसिटीज के एको सिस्टम आवदा पॉइंट अग्यू थी तमने जेंदर्शन नी लाइफस्टाइल स्वी कारवीज पॉडश है जेंदर्वनी लाइफस्टाइल नो प्राइमरी सिद्धान छे कि तमें दुनियाना बॉस न थी क्याल मावेशे बीजा धर्मों मा सूंत है ओ एक बहुच मोटी भूल करवा मावी अनर्थ दंडनी चर्चा छे अनर्थ दंडनी चर्चा नो प्सन हा रहीती करूँ जो कि बीजा बदा धर्मों मावी रीते केवा मावी कि मनुष्य छे ने बॉस छे अने बद्दी बस्तु ह इंसान माटे जेंदर्म के दना तमें आ श्रस्तीना बॉस न थी अने तमारा माटे काई न थी बद्दु जे छे ये बद्दा माटे छे वराबर इसाई और क्रिश्चन धर्म मा इसलाम धर्म मा आ प्रॉब्लम आवी ये लोकों आउँ बतावियो कि मनुष्य छे ने मनुष आना माटे बदू इंसान ने बहगवान ने इंसान मनाया और इंसान के लिए सारी कुद्रत यह काईनात माटे लोकों नी बेसलाइन जे इंसान नो वापर वानो राइट छे जारे जेन दर्शन सु कहें चे कि जिटलो राइट तमारों चे इटलो ज राइट इच एन एवरीची बद्धियों जेमा विवेक चे तरक ख्षमता चे एने पड़ इटलो ज दिकार चे जिटलो विवेक अने तरक ख्षमता नती एमा पर प्रद्वी में वायू में अगनी में उनकी तरफ से कोई केस नहीं लड़ सकता उनकी तरफ वो ख्षमता नहीं है तो मनुश्य क्या कर रहा है कि बिना विरोध के जीता जा रहा है और बॉस वाली फीलिंग उसकी बढ़ती जा रहा है रिसूर्स का बर्डन धर्ती पर बढ़ता जाए अपने साधनों का और रिसूर्स गटते जा रहा है और इसके कारण दुनिया का पूरा असंतुरन होता जा रहा है इसलिए आज नहीं तो कल खुदरत को जैन बनना ही पड़ेगा बले वो नाम से जैन ना बने पाप से बचन के लिए सबको जैनत्तों शहली अपनानी ही पड़ेगी जो मिनिममम रिसूर्स में मैक्सीमम जीवन जीते हैं और इसलिए अपने आपके कहा है अनर्थ दंड़ मतलब व्यर्थ के काम मत करो इस बात की बड़ी वो रहती है इस सारे अर्थ शास्त्री होने एक ही घड़ित फक्डी है इकॉनमी ग्रोथ करे ग्रोथ करे ग्रोथ करे अब ग्रोथ करेगी कैसे अगर एक टीवी को पूरा परिवार देख लेगी तो दस टीवियां कैसे बिकेंगी इसलिए वो आपको ऐसे बताएंगे हर कमरे में अलग एक गाड़ी में चार लोग सफर कर लें तो ज्यादा गाड़ी है कैसे बिकेंगी तो वो सिकाते ही सब की अपनी-पनी गाड़ी में पैटरोल लेकिन मुद्धा ये गाड़ी बनाने के लिए लोहा और चलने के लिए पैटरोल तुम कहां से ला वो हर चीज़ तुमारी दूसरे पर डिपेंड है और तुम हत से जादा उनका प्योग करके उस संत लंकी कड़े को चूर चूर कर रहा हूँ इसलिए बात अनर्थ दंड की बहुत ही मतलब मुझे तो बड़ा गौरव होता है कि जब भी मुझे पता चलता और किसी अजयनों के बीच में यह बात रखने का मुझे मौका मिलता है तो यह मुद्धा जरूर उठा कि हमारे आचार्यों ने हमें जो जीवन शेली थी है वह मै क्या कहते है डिपेंडेंसी वाज और जितनी ज़रूरत हो उतने साधनों से अधिक अगर आप उप्योग कर रहे हो तो अनर्थ दंड नाम का पाप का कि सन्योग में शरीर में यहां तक की विचारों में भी क्या बोला है जरीर में वियरत की चीजें नहीं करना रोटती बहुत नहीं करना बहुत आज बहुत दं कि अभुमत परना पागल बहुत क्या क्या करते हैं इनके पीछे पागल मत बनना किसी को भी एलान मस्क को जो बोजे इस बनने की ज़रूरत नहीं कि यह सबने वो टाइम्स वाले ने उसे इलॉन मस्क को क्या कहते हैं परसन अब दहीं अच्छा परसन है वो फ्यूचर वो पूरे वर्स का रहे भाई तुम्हें वो बनने की जिरुवत नहीं तुम इलॉन मस्क बनने की बजाए आत्म मस्क बनो सबसे ब्राइट सूचर जिनेंद्र भक्त का है तो जिनाग्या को माथे रखकर जीवन जीता है शिद्धों के बीच में सद्धों जैसा विराज मांग हो जाता है ब्राइट स्चरक की सका है जहां तक मेरो मस्क को जानता हूँ और जो मैंने थोड़ा वारे में पड़ा सुना है उससे एक बात मुझे पता चली उसके बारे में ग्सOOOOOOOOkt तो निकट वर्ती बविश्य होगा पचासो साल का लेकिन जिनेंद्र भक्त का बविश्य कितने साल का सागर साधी अनंत का लगा इलोन मस्की की सोच से तो आपके तस-पचास साल नए प्रकार के संजोगों में बीतेंगे और जिनेंद्र प्रभू की सोच से आपका अनंत काल जिनेंद्र भगवान के जिनसा बीतेगा तो सच बताओ कौन हमारे लिए आदरणी है इलोन मस्क कि आत्मस्त अरंत बगवान, आत्मस्त सिद्ध बगवान, कौन आदर अनीद और किसकी आग्जिया हमारे लिए सुरोधार, इतनी सी बात आप सुने, ठीक है, ऐसे करके अनर्थ दंड व्रत को हमने समझा, अनर्थ दंड को समझा, और यह समझा कि ऐसे अनर्थ में नहीं पढ़ना, मतलब आनर्थ दंड व्रत कहलाता है, ठीक है, मुझे उम्मीद है, काफी विस्तरे चर्चा लगवग लगवग पांस से छे क्लास के साथ क्लास में हुई है, इसके बाद में आप अपने जीवन में थोड़ा बहुत चेंज करेंगे, करेंगे की नहीं कर सब्सक्राइब कर लेते हैं, करमा कमोनर्स की मासा में आगर बात करेंगे, आपका मित बस्त हो जा रहा है, ऐसा मत करो, बहुत आप पढ़ाने का काम आपका है, आप पढ़ाओ, जीवन तो हम जैसे जीते हैं, हमारे जीवन के हम मालिक हैं, ऐसा है, समझें, लेकिन होप्स हो की थोड़े विवेक पूर्ण आप जीवन जीएंगे, यह इतनी सारी अपनी चर्चा के बात, आगे अपन लेते हैं, अब वो जरा बात को थोड़ा नए वरत पर लेकर जाते हैं, उस बुरत का नाम है, सामाईक वरत, कौन सा वरत, सामाईक वरत, सामाईक क्या है, इसको थो आत्मामा ध्यान देवू। अबड़ आत्मामा ध्यान देवू, क्या है, बड़बड, कुषी बैन शुचो, क्या होचे, दिनेश बाए, 6, नग कौना बैन, दिनेश बाए, मानवाचन काया थी बजपरद रवह संता पूरवक मानवाचन काया नि मर्यादा पूरवक आत्मा मा लीन्ध हवानो अभ्यास कर वो बराबे बैरी तर्शी उखकर एका ग्राची थोकर आत्मा में गुजराथी में को चाले प्रग्मा में बहु वाल है मने अवड़े से गुजराथी में को तो आत्म मस्तेर सही ने एक चीते सामाइक ना पाठ पाठो मनमान जो पहु सरल तमने काऊं एक तो केवाए दिश्चे सामाइक के आत्म लीनता हुए पॉन आत्म लीनता ना प्रयास आने आत्म लीनता ना प्रयास ना तो हमने एक जग्या बैस हुए तो बीजी जग्यानी खटर पटर बंद कर भी पड़े की नहीं पड़े दाखला तरीके हुँ कुल्सी उपर बैसे लो छू मत्यारे तो मुस्तिर क्यारे रैश कि जारे मारा कुल्टी ना चारे चाहा पाया छे एक एवा हुए स्थिर होई आने एमा कहीं इत्रर चुर्र चार ठतो हुए हिल्ले डुल्डु जाले तो पची हुँ बैसी रैशे कुछ वे स्थिर मोश जें आख कुसी उपर हुँ मुआ बैसे लो छूम तो एना चारे चाहर पाया स्थिर छे त्यारे जैने हूं इस्तिर थाई शब्ट एम आत्मा मां स्तिर थवा माटे आपना जे मन वचन काय ना जे पाया छे ए पाया ने स्तिर एकाग्र करूँ पड़े काया थी इस्तिर वह सी जवान वानी थी मौन थे जवान अने पजी मन नो काम्स तकै कि मन ने तत्व विचार मां लगाड़ा मन ने आत्म चिंतन मन लगाड़ा मां आवी रीते जारे मन मां तबे स्तिर थानों अभ्यास करो जो जैने सामाइक थाए आ नवकार वाड़ी करी करी ने सामाइक तती नथी पॉइंट समते हैं चलो एने थूड़क आपने विचार करी शून छे जो सम आय शम आय नूँ व्याख्यासू करे छे एकत्तो पणाथी आया इटले आगमन क्यवा नूँ मतलब सुन छे कि पर द्रव्यों थी निवर्त थाईने उप्योग ने आत्मा मा प्रोरती बराबर इले सू क्यवा माँगे छे आवी रिते क्यवा माँगे छे कि आ आत्मा जे पर पधार्तों मा प्रवर्तन करे छे ए त्यां थी निवर्त थाईने निव्रूत ही ने इन-दसेंस कमकी परमा मने सेफ लागतौन हाई me वेह स्था होए एक रस्ता म खाड़ा वेह शाय और अबए जो रस्था हाई वेह सेम टाइम लागतो होअ वर área सिस्था तो अब्यूसली तुम्हें को रस्ता पर कर शुआ है ना ना मैं तो रॉल रॉलर कोस्टर राइड अमने बहुंच करने एडले हमें तो खाड़ा के बुचरावादा रस्ता ओपर जाई शुआ है आव नहीं था इना मोटा भागे लोगों को एक्सप्रेस भी पापकड़ शु आत्मा मा लीन थवानी जेनी वृत्ती छे ए विश्यों थी ओट्रमेटिकली दूर थाये छे किम कि एना एक्सप्रेस भी लागे आना सरीर मा के वो लागे आवदू नॉर्मल वस्तु लागे कि आत्मा मा लीनता एकत्तो पणा एवोज हुँँचू एवोज हुँचू एवोज हुँचू आम जानी ने जे आत्मा मा स्तिरतानों अभ्यास करे सम आये त्या टके रुके विचारे एने सामाई केवाये जी पराबर क्याल मा वीगेओ समझया तो के वी रिते थाए आम तो गड़ीवदी चर्चा पहला पण करे ली छे पर आठ्टलों सामाई विजुसूं आर्थ करेशे आई विचार सम आया सम एटले रागदेस रहित मध्यस्त आत्मा आये एटले एमां उप्योगनी प्रवट्ती कि ज्यां तमें सम भाव मा । घड़ी वन्याक की संसार माने सरीर मां कीव सिस्थम से इको सिस्थम हम को सिस्थम तमारी द्रै यह को से जहां कि आयों कि तो करी समझ आंग है तो प्रno बाई नले ही जो आवे गई कामना नहीं थी भाई धाता नोता थेगी रेखा सीधी आवे तो मानस पती गियो शरीर मा आने आत्मा मा रेखा सीधी आवे तो सुद्ध ताने पामी गियो एक मा संसार मा जे सीधी रेका मरण नी निशानी चे मोख्ष मार्ग मा समता नी सीधी रेका मोख्ष मार्ग नी गमननी निशानी अत्यार है आपना परिणामों मा राग और देशना करव घणा चे के नई बोलो परिणामने ठिकाना तम्हें विचारवा जाओ एक क्षण में क्या राग तम्हें वो जेजे वस्तु जेजे व्यक्ती जेजे घटना एक क्षण पहला तमने बहुज रागनों कारण बनती थी अमुक समय पची एज व्यक्ती एज घटना एज वस्तु तमने बेशनों कारण बनी जाए वो पेक्षा भावनों कारण बनी जाए आ मानस्यों कोई थी कान जे सन्योग तमने शरुआत्मां बहुज आनन दाएक लागता था एज सन्योग थोड़क समय पची जिए कि इरिटेटिंग बोरिंग आम कई चेंज आउगोदू अंदर मां तड़पन थवाल आगे जिए क्याल मांगे जिए आउग न तो तो घर मां मुक्लों को यह उच कर है कि वह सौफानी पहले आम डारेक्शन छे पाश्यां करी दे पहलों करें चेंज करें पड़दा चेंज करें कुर्सी न गुमावी लिए कंग जोई है कंग जोई है अब फैसन सूचे फैसन आपकी फैसन ने कॉंसेप्ट है ना उपर टके लोग पैसन नो कॉंसेप्ट है कि बदूसूं थाएचे साइकल था इने पाच हो आवेच है कलमा में कि लिए आ बद्धी वस्तु अपडाउन अपडाउन नी दिशानी जारे तम्हें समत्तुना पॉइंट अब यूथी जुवा लाक्षो प्यारेस तमारी साचा आर्थमा समता थसे हैं एज वस्तुने कि भाई सम आया इटले राग दिश रहित जे आत्मा छे मध्यस्त आत्मा एमां उप्योगनी प्रुवणती करवी जुए एने सुन केवाएचे सामाई केवाएचे अगड़ नमबर छे यह परिवाश खिई ले आत्मा मा एकत्ति पनाती प्रोटती मंध्यस्त पनाती प्रूटती आने पची आ समाय तो लगते समब्यों ऐगवान आत्मा आत्मा जे लेगवायती चेक समय है फ्रियोजन जिसका एने सुन के वाये चे सामाई घणी वगत जो आपके ना था तो ओए ना कई कि आमें सामाई करी पर कहीं पोच्फ तो ना होए त्यार है एक बार तो मैं व्याख्यान पर सांबड़ता हो ना तो पर तमें सामाई मगर व्याख्यान का परपस के लिए होना चाहिए एक्जाम देने के लिए व्याख्यान सुने वो विद्ध्यारती है सामाईक नहीं कर रहा जिस व्याख्यान में उद्देश आत्म लक्षी हो वही व्याख्यान सुनना सामाईक की केटेगरी में आता है आत्मा का लक्ष ना बना हो तो व्याक्ष्यान का स्रवण मात्र सामाई कि मैं नहीं क्याल मैं मुझे पता नहीं इतने सारे लोग सुन रहे हैं कौन किस अभी प्राय से सुन रहा है मुझे पता नहीं मैं मना परेग्याने भी नहीं बराबर चेहरा वेरा देखता हो तो लेकिन अगर हमारे स्वेतामबर्वित्रों से बूलें तो कि नहीं नहीं हो सकती तो मैं लाइट जला लिया तो मतलब मोबाइल में असामाइक नाम का वायरास उनकी द्रस्टी में मोबाइल में कौन सा वायरास है तुम अंधेरे में बैठ के राग दिस कर लो तो पूरे लेकिन मोबाइल को छूलिया और पड़ लिया लाइट जला गये तो तुम्हाइए सामाइक चैसे हैं बोलो के कुछी मैं सदेखले एक्चली हूं प्रतिकमण ना क्लास करू छू तो एमा यूज केवा मां आवे छे के तम्में मोबाइल उपर प्रतिकमण वगाड़ तो इवस्तु केम नो कराई के बेसिक कंसेप्ट जेनो इछे के बद्धा काय नी हिंसा थी विरख्थ हवानू तो तम्हें मोबाइल चालू करने न करो तो इप्रतिकमण नो थे इसके हाँ माने खबर चे एक कोश्चन तमारा तरप्ति एक्सपेक्टेड हातो आने तमाने इगणा नुक्तों काईट्स या प्रश्ण आ रहाए छे हमां पोई नवाहिनी वात पर मुद्धा समझवा जिनू चे कि पहला नंबर तमने जे व्याख्या करी छे प्रतिकमण नी आ व चावी शको छो आ जीवने हजी अट्टूज भान न थी कि जो खरेकर हूं एक जीवनी इंसा करूँ छो आने एक जीवनी रक्षा करूँ छो आ जीव कौण छे पुले मारी पोतानी आत्मा छे हूं ए फेवर मा न थी कि तमें अनावस्यक प्रयोग करो पड़ आवस्तू तो छेना वाई कि तमें पेले तो तो संजो कि जा सुधित मैं आत्मा नी महिमा ना आवैं मानी इस्तिर्ता रूप सामाई के बिली कि कॉंसेप्टेज प्रतिक्रमण नो बगड़ ही नाख है क्उंसेप्टेज मां एउं करी दी दूछे मिंज चोंछ काहली इनसानी जीवनी अर यह ब्वाई। पहला नंबर अवस्कु एडला मादे तो क्रतिक्रम्न आधी विश्कुम्ब छे। अख्यों जगत् सुप्हें किए प्रतिक्रवण अम्रूत कुम्ब छे पड़े के जिसमें पर्तिक्रु मज़ते कारण महा फुर्मेस सराकी गाथामไร अ इसा फ्सक्राल से आइंसानी समझ हो की ते और तो य्यात्मिस्तिरता परकद हमिन्सानी समझ वtha सुगिदू अभेवस्टू संजु जरा सुगिदू परिती आ लाइन पोगी चारडी इस इंसानी समझ मां करता पड़ू मोह पड़ू मुख्य छे कि आत्मिस्थिरता मुख्य छे सु मुख्य छे संदय भावी छो ने दीपीका भेन बदा ना बंद चेको बंद आती कौन क्या छे सु कर रहे छे आत्मिस्थिरता बराबर छे पड़ना बेजिक अमने यह सिखवाड है इंसा अटले पीजा कोई ना हूं बचा हूं हूं बचा हूं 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 बचा हूं हूं साची अच्छा या कंसेप्ट क्लियरेटी न थी पहला में पड़ने आज इव खरेकर क्यांकि में खरेकर आम जो लोकों ने ओड़ फूच घड़ा लोकों ने ओड़ फूच जे कहें कि भई अमने तमारी बदीवात गमेच है पॉन सू करिये हूं मंदेरा सर्माउत या पंक पांखों तो न थी करीश है नहीं पर मारों पंखों तो बंगीश कम करो मारा अत्या है नहीं आरा बाजू में बजार करिश है अधिले मुद्धा नहीं संजया हाजी, बद्धी बाजु येज भाव छे, क्यों एने बचावीलो, एने बचावीलो, एने बचावीलो, एने अखु प्रतिक्रमना ए विधी विधानमा एवो उल्जेलो छे, साचु कुमने कोई पहलो केवानी पहलो नथी, पन इटलू अधिक्रमना एटले कोई आध मिचावना समय जवनाज का नहीं नला एठीक्रमन एटले लोग एम केवाने दोड़ियो लुए बद्धिकार्मना एटले कि ऐ अधिक्रमन करें लोग एटले के मुद्राना एटले। नहीं पर ती बड़ी ने पेसफिए पाती बड़ो औनेख पर ती ओड़ो फिर च्ण नहीं पाती बड़酌 गरती प्रतीक्रमन जे पर्मा गयो चे जीव एनी बाजू ती पाच्छो अने जो भाई आत्मा मा ज्यां सुधी आओ से नहीं ज्यां सुधी कदाच बाहर नी द्रव इंसासी तो बची जाए पड़ अंदर मा पड़ेली भाव इंसानूं सुम करशे कोई ज्री बाहर नी इनसाथी बची जाहर अंधारा कम्रा मा अचे बरावर कोई पड़ पासे लाइट नती पंखा नती मोबाय नती इंटर्नेट नती कश्म नती पण शुम ए समय एक अंदर मा राग नथी द्वेश नथी विकार नथी मोह नथी काम नथी क्रोध नथी प्रमाद नथी जो बदू छे तो पाप तो पड़े आच्छे न कया पाप्थी बच्छे आज प्रतिक्रमण नथी पाप्थी दूर जवानों नाम सामाईक नथी आत्मामा आवानू नाम प्रतिक्रमण छे आत्मामा आवानू नाम सामाईक छे opez दिकिल्म हज़े टो अने आत्मिचार माचर्वानी जरूर पड़े आत्मिचार माचर्वानी जरूर सजक पड़े बराब करेंड तो हमें की विरीतेन ने स्थानぁ प्रतिक्रम्वान अने यूडी बनी गई गई चे लाइट पंका नीवापर वाना याउँ बदू पर्तिक्रम्वान दोड़ी ने जाया प्रतिक्रम्वान करवा व्याक्ष्यान करवान आट लुज पहला देश्या पहला बेश्या पहला लोको अटली वार सांड़ी लेचे ना कि पात दस वरस पजी तो कोई पंडित ना आवे तो को ते मिच्छान करें इए फिक्स अच्छे एक लेक्चेर तमें कम बुद्धी वाला हो तो बे बार पड़ी जाए थुड़क बुद्धी वालों तो बे बार मां तरण चार बार मां तो मंध मां मंध बुद्धी एने पड़ बदू खबर पड़ी जाए कि मारा पर खेल माले ताया हुआ कि माइक नोपन आओ दुरागरे थे यूच आखी स्वितंबर समाच कि मात्र अवे केगी साब सेगड़ों लोग को वच्चे बोलवू छे माइक नीवापन अने जो अवे सु कही है अवे जड़ता वाड़ी बात आजी जाए यहने लिदे कोई ने कसु खबर पड़ती जना ते अने बैसे आ रहे जे विचारा कई खबर पड़ती नथी अने साध होने आउनती की मोटा-मोटा आयोयों जनो नो रस साधुने मोटा-मोटा आयोयों जनो नो रस चाहे आने बोली ओलिजल्या आंवे तो एकका लाब२े इंदल्थी आ ह looked at आद अनी बात्रीस्ट पोलों कशने अने खबर पड़ती चब्स bênरे थी नौकार्जी यदिन जमनवार सारो तो ना सारो तो ना पहलो तो प्रसंसर अपति आने माइक पजी कोना लोगोना हाथ महों ये गवया होए ने चैय या होए वालोट नाइफ माइक तत पुती दूर तही आकी समाज़ ना भगार थे रहे हो जिए इड़ला माटे स kindaink मतलब और शीनसाती वचवा माटे आपने प्रतिक्रमन सामय नहीं करेंगे आत्मा मा इस्तिर का एज साची अहिंसा अच्छे बागी बदू हिंसा अच्छे ज़ए तोड़ी विचारवाद अवे अब यू नथी कि पची हां कि साधू ने सुकरू जो ये साधू माटे बात जुदी चेगी साधू ना सर्व सावत दिनों त्याग हो तो कदा साधू आव प्रेयोग करें अने धर्मा राधना माटे पचीव तहीं जाए आडवल स्टेंडर्ड नाच अ भराबक घर माटे पाप माटे तो बद्दी रीते प्रेयोग करें कोई विचार ना करें जैडर ना करें लाइट पंखाने वाद तो बहू दूर रही। पचा जाद ना अभक् स्थिर्ता माटे समझण होगी जो इना यह शास्त्री संगीत नी समझण कोई ने हुए अवे सुगेवाएगी मोनोलिसानी पैंटिंग छे न मोनोलिसानी पैंटिंग बराबर खुशी बेन अवे जो तो कदाथ बेत्रण कलाग सुझ जोता रहे हैं अने मारा जिवा हो तो पां क्या आने मारा कोर्स पांच बीट मां पूरो केम था यो अन्य न कड़ता चे आमा अगण पड़ता चे एक पर आप कालापो कप लाको सुझी केम छे प्राश मां चेना थियार है एरेस ना म्यूजियम त्यां जोता हमाटे कलापो कलापो अन्य बजी विंचिए कि साब खिड तो यह बदू तमें टकवानों क्या रहे था से मोनो लिशान मा टक्सों क्या रहे जिटली तमारी समझ आसे इतलो टक्षों नहीं तो जही ने आट अफिरा करी ने बाच सेल्फी पड़ा वीशु कहला नम्रों वीचु कहीं नहीं करी कोई कदा जलाओ नहीं है से त्यां नहीं ना यह मनें खब अच्छा यह लाव नहीं आट जहीं आगा जो किटली वार उबार रहा था नहीं गोंटी इसले केवा मतलब समझें ना जेने जे विशाय मां अभ्यास है एक कलाकोस दीत यह रही शक है अन्य जेने अभ्यास ना हो आए यह तो पछी उभा थे जाए आव खतन्ना कन्भो मनें थे उत जारे जैपुर मां हूं वह तो एक बार एक शास्त्री संगीतना फ्री टिकिट म आठ्लू बदू पड़ा नहीं एक दम जेमनी एक जले मा यार्दो कलाप्स दी यह जालाप यह जालाप यह जालाप तरता रहे और जेलो को आम मुझाटी लो हाँ जालतो करी यार्वी रस लेवानी ट्राइव लिटरली उट्राइव करतो तो कि मनें आनंद आवे पड़ा क्या थी आवे कपट मारा थी था तो ना थी कि समझ पड़े कि ना पड़े बदा वावा करता हो तो आपने वावा करी यह जालाप यह जेलो को खरेकर रसड्न होए एक कलापो सुधिये वस्तुने सामदेश सब्सक्राइव करता है । कि अंदर मां तो तुमारू चाले आने ग्रास्त आवी इंसाती सर्वता दूर न थी स्रावक को मुनी माटे भले ही वात आवे कि एमने तो कहीं जरूर है जी न थी बाचवाजी वो जरूर छेसु एमना तो अंदर मां समय सार छे तो मुनियों दूर रहे तो चाले पड़ श्रावक ने तो भूमिका अनुसार आत्म कल्याण ना लक्षती जो ए बदी वस्तुनों प्रियोग करू पड़े तो कई खोटू ने पड़ हां ख्यान राक्षो दवा नहीं लेशो तो है माधा रेश आने एक नीजग्या दस लहीं को को ओपार लो में लोज एक या स्वा करका था तो को पर अाम कर दोंव मैं कर दो दो को वे दो कि कि अ उन्य में लोगदा है को फड़िवरे खर रेष्ण आनले खर वे फर रेदी बवां नहीं पर दो को भूमिके खर घए और से ब़ूमिक यवा कर के लिए आत्रावक वा झाल, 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 झाल